Hey guys welcome back to my YouTube channel और आज की वीडियो स्पेशली skin care के ऊपर है। Skin care के ऊपर मतलब face pack तो आज मैं आपको स्पेशल face pack बताने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो स्किप मत करना और वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। मैं मेरी स्किन को लेकर ना कभी कभी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ। जैसे कभी हमें इंस्टेंटली कहीं पार्टी में जाना है या फिर शादी में जाना है, उस टाइम पे हमारी जो स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा डल दिखती है। तो क्या आप भी ऐसे परेशान होते हो? तो आप ये वीडियो ज़रूर देखना और वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना because मैं इसी के रिगार्डिंग आपके लिए एक बेस्ट फैक्स पैक शेयर करने वाली हूँ, जिसे यूज़ करके आपके जो ये प्रॉब्लम्स है वो बहुत ही जल्दी सॉल्व हो जाएँगे और आपकी स्किन जो है वो इंस्टेंट ग्लो करेगी। जब आप ये face pack अप्लाई करोगे तो आपकी स्किन के ऊपर वो मॉइस्चर आएगा और आपकी स्किन नेचुरल ग्लो करेगी। तो face pack बनाने के लिए जो मैं इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ वो है हल्दी एंड दही। तो ये दोनों इंग्रेडिएंट तो हमारे किचन में ही अवेलेबल रहते हैं। तो आपको बाहर से कुछ भी चीज़ें यानी कि कोई एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट आपको मंगवाने की ज़रूरत नहीं है। तो हल्दी यानी कि turmeric जो कि हमारे फेस के लिए बहुत ही अच्छा वर्क करती है, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देती है, इसलिए मैं हल्दी एंड दही तो दही खाने के साथ साथ हमारे फेस के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। तो हल्दी आपको लेना है हाफ़ टी स्पून यानी एक चम्मच आपको दही लेना है। तो दही आपको लेना है गाढ़ा, उसमें पानी नहीं होना चाहिए और आपको हल्दी इसमें ऐड करनी है। और ये दोनों को अच्छे से आपको पेस्ट बनाना है face pack की तरह और इसे अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है। तो मैं पूरे फेस के ऊपर इसे अप्लाई करती हूँ हफ्ते में दो बार। तो ये face pack हमारी स्किन के ऊपर जो डर्ट है इसे रिमूव करता है। तो आपको जो हल्दी लेनी है वो आपको जो मार्केट में पॉकेट में मिलती है वो हल्दी आपको बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। तो आप कस्तूरी हल्दी यूज़ कर सकते हो या फिर जो हम वो पीस के हल्दी बनाते हैं वो आप ले सकते हो। वो हल्दी आपके स्किन के लिए, फेस के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारी स्किन को हेल्दी बनाती है और स्किन को चमकदार बनाती है। साथ ही साथ हल्दी हम ज़्यादा यूज़ करें तो हमारे जो पिंपल्स हैं और एक्ने की प्रॉब्लम भी धीरे धीरे कम होती है। और जो दही हमने यूज़ किया है उसमें लैक्टिक एसिड होता है तो हमारे फेस को वो नेचुरली मॉइस्चराइज़र करता है। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन से हमारी स्किन काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग होती है। तो ये face pack आप कई बार यूज़ करना, हफ्ते में दो बार भी आप यूज़ करोगे तो भी आप जैसे कहीं पार्टी में, शादी में जा रहे हो तो आपको एक्स्ट्रा अपने फेस के ऊपर एफर्ट्स नहीं करना पड़ता। तो ये आप अपना रूटीन बनाना, इसे यूज़ करोगे तो आपके धीरे धीरे स्किन के प्रॉब्लम जो है वो ख़त्म हो जाएंगे। तो ये face pack अप्लाई करके आपको एटलीस्ट 15 से 20 मिनट तक रखना है, ये सूख जाए और अच्छे से हमारे स्किन के ऊपर वर्क करे। ध्यान रखना है आपको आई साइड के दूर अप्लाई करना है बिकॉज़ कहीं आपको इचिंग वगैरह ना हो। तो 15 से 20 मिनट के बाद आप नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना और देखना आपकी स्किन काफ़ी अच्छी और glowing skin बन जाएगी। बट अगर आप बहुत ही ज़्यादा बिज़ी हो और आपको टाइम ही नहीं है skin care के लिए, तो ये फेस पैक आप बस दो से पाँच मिनट के लिए फेस के ऊपर मसाज करना, वॉश करना, तब भी आपके फेस के ऊपर अच्छा वर्क करेगा। बट आपने ज़्यादा टाइम अप्लाई करके रखोगे तो ये काफ़ी अच्छा वर्क करेगा। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना।